हलो डियर स्टुडेंट्स इस वीडियो में वच्चों हम रिवियू करेंगे जो कुछ हमने पिछली क्लास में पढ़ा है उसको हम एक बार दुबारा से रिवाईज करेंगे जिससे हमें वो याद आजाए तो फर्स्ट कोष्चन में हमें क्या करना है? consecutive numbers लिखने हैं consecutive numbers क्या होते हैं? एक के बाद एक जो number आते हैं उनको हम consecutive number बोलते हैं जैसे 997 के बाद क्या आता है? 998 और उसके बाद 999 इस तरह से उसके बाद 1000 इसी तरह से उसके आगे के नंबर हमें लिखते जाना है इनको हम consecutive नंबर बोलते हैं जो एक के बाद एक नंबर आते हैं उनको हम consecutive नंबर बोलते हैं इसके बाद next question में हमें expanded form लिखनी है जैसे कि 3428 है तो उसमें हमें क्या करना है 3000 plus 400 plus 20 plus 8 इस तरह से हमें नंबर की expanded form लिखनी है उनकी place values लिख करके इसके बाद हमें next question में greater than, smaller than और equal to का mark करना है कौन सा नंबर बड़ा है उस तरफ हमें arrow का उखुला हुआ हिसा रखना है जैसे 3470 बड़ा नंबर है 1256 से तो इसलिए इस तरफ हम खुला हुआ ह हिसा रखेंगे arrow का इसी तरह से 8477 चोटा है तो इस तरफ नोग रखेंगे और दूसरी तरफ बड़ा खुला हुआ हिस्सा रखेंगे इसके बाद हमें next question में नंबर को ascending order में यानि कि बढ़ते विवे क्रम में increasing order में हमें नंबर को arrange करना है तो सबसे पहले सबसे छोटा नंबर लिखेंगे जो कि 3268 है इसके बाद हमें इससे बड़ा नंबर 4567 इसके बाद हमारा next नंबर है इससे बड़ा जो है 5674 इसके बाद 7040 और उसके बाद 8147 तो इस तरह से हम नंबर को increasing order में arrange करते हैं इसके बाद next question में हमें first part में in 452 में हमें place value लिखनी है सबसे पहले the place value of 4 4 की place value क्या है 400 क्योंकि वो 100 की place पर है that of 2 is 2 किस place पर है 1s पर 2 की place value क्या हुई 2 and that of 5 is 5 की place value क्या होगी 50 क्योंकि वो 10s की place पर है इसी तरह से बागी के questions की भी में भी डेजिट्स की place value लिखनी है इसके बाद deep part हम देखते हैं यहाँ पर हमें numerals लिखने है number लिखने है जो roman number हमें लिखे हुए है जैसे फर्स्ट वाला है 5 plus 1 6 और यह 5 के left side में 1 है तो यह हो गया 4 और next में 10 plus 2 12 इस तरह से हमें questions को solve करना है इसके बाद हम next question की तरफ चलते हैं यहाँ पर हमें greatest और smallest number बनाने हैं जो digit हमें दी हुई है जैसे पहले part में smallest number बनाना है 2, 7 और 9 digits से बना हुआ तो बच्चों यह बात धियान रखने की है जब हम number को छोटे से बड़े क्रम में लिखते हैं यानि increasing order में लिखते हैं तो smallest number होता है जैसे 279 यहाँ पर smallest number है और greatest number जब हम number को decreasing order में लिखते हैं 27972 तो यह greatest number हो जाएगा इन डेजिट से बना हुआ इसी तरह से next part में हम देखेंगे तो 308 यहाँ पर 0 सबसे चोटा number है लेकिन 0 first 100 की place पर हम नहीं लिखते तो इसलिए जो smallest number होगा उसको 10 की place पर लिखकर होगा 308 और greater number होगा 8, 3, 0 इसी तरह से बाकी के part को भी हम solve करेंगे इसके बाद बच्चों हम addition करेंगे 3 plus 9 12 1 carry 9 plus 4 13 का 3 1 carry 7 plus 7 14 और 7 तो 7,432 इसी तरह से next question में हमें horizontal sum करेंगे 2 plus 1, 3 8 plus 3, 11 1 carry 9 9 plus 5, 14 14 plus 6, 20 2 carry 6 plus 3, 9 तो इस तरह से 901 ये answer होगा इसके बाद हमें subtraction करनी है यहाँ पर कुछ addition है और कुछ उसमें subtraction भी करनी है तो हमें यहाँ पर पहले 583 में 602 plus करना है और उसके बाद उसमें से 315 minus करना है तो हम यहाँ पर इसको करके देखते है 583 में पहले हमें 602 plus करना है तो answer आया 1185 फिर इसमें से हमें 315 minus करना है तो हमारा answer आया 870 तो इसके बाद हम यहाँ पर हम answer लिख सकते है 870 इसी तरह से बाकी के question में करेंगे अब भी part में हमें पहले इन दोनों को subtract करना है फिर जो answer आयेगा उसमें से हमें 3rd digit को subtract करना है इसी तरह से इसके बाद हम multiplication का question करते हैं यहाँ पर 10th question में हमें multiply करना है तो पहला number पे 0, फिर 5 5s are 25, 5 3s are 15 और 2 17 इसी तरह से बाकी के digits को भी हम multiply कर सकते हैं इसके बाद हमें next question में 43 और 24 को multiply करना है तो इसमें हमें 2 row में हमें multiply करना होगा जैसे 43 और 24 तो पहले 4 को multiply करेंगे 4 3s are 12, 4 4s are 16 और 1 17 फिर पहला जगह खाली छोड़ते हैं फिर 2 को हम उपर के दोनों number से multiply करेंगे 2 3s are 6 और 2 4s are 8 तो यह number हो गया 1032 तो इस तरह से हमारा इस question का answer आ गया 1032 इसी तरह से हम बाकी के questions को भी इसके solve कर सकते हैं इसके बाद next question में हमें divide करना है जैसे 2 से हमने divide किया 2 बन जा 2 फिर हम minus करेंगे तो 1 फिर हम इस 8 को यहां लिख लेंगे और 2 9 जा 18 फिर हम minus करेंगे तो answer 0 अब dividend equal to क्या होता है 19 into 2 plus remainder 0 है तो यह हो गया 38 इस तरह से इन questions को solve करना है इसके बाद बच्चों हम यहाँ पर कुछ और division करते हैं जैसे यहाँ पर 13 में first part है 168 को 2 से divide करना है तो 28 जा 16 हम करेंगे फिर हम minus करेंगे फिर इस 8 को यहां लिखेंगे तो 24 जा 8 minus किया 0 हमारा answer हो गया 84 इसी तरह से बाकी के part को भी solve करेंगे इसके बाद next question में बच्चों हमें color to show the fraction फिर्स पार्ट में हमें half 1 by 2 को color करना है तो यहाँ पर total 4 columns है तो 4 का अधा कितना हुआ? 2 तो यहाँ पर हमें इन 2 columns को हम color कर देंगे तो यह हमारा half हो गया 1 by 2 हो गया इसी तरह से next में 1 by 3 करना है तो 3 का 1 हिस्सा तो 1 हिस्सा मतलब 1 part हम color कर देंगे तो यह 1 by 3 हो गया इसी तरह से बागी के parts को भी हमें solve करना है इसके बाद next question में बच्चों हमें write T if the fraction is shaded correctly यदि shaded portion जो fraction दिया हुआ है उतना ही है तो हमें true लिखना है नहीं तो false लिखना है यहां पर हम देख रहे हैं तीन portion को shade किया गया है तो यह true है इसी तरह से next में यह false है next भी false है इसी तरह से बागी के part को हम solve करेंगे अब इसके बाद next question में बच्चों हमें true और false बताना है the part of a line between two points is called a line segment एकदम correct है यह बाद कि दो points के बीच अगर line connected होती है तो उसे हम line segment बोलते हैं opposite sides of a rectangle are equal इसी तरह से अलगलग question को पढ़कर हमें true और false को बताना है इसके बाद next question हम पढ़ेंगे यहाँ पर हमें कुछ clocks दी हुई है जिनमें कुछ time बताय हुआ है उसको हमें बताना है तो यहाँ पर पहली clock में जो time है वो 9 o clock 9 बजकर 10 minute इसी तरह से 8 बजकर 15 minute तरह से बागी की clock का time भी हम लिख सकते हैं इसके बाद next question में हमें 50 पैसे equal to how much रूपीज 0.50 इसी तरह से 4,200 पैसे मतलब 42 रूपीज इसी तरह से बच्चो बागी के questions के हम answer करेंगे इसके बाद हम 19 question करते हैं यहाँ पर हमें change करना है 2 hour 4 minute को minutes में convert करना है तो 2 hours 4 minute 2 hours मतलब 1 hour में 60 minute होते हैं तो 2 hours में 120 और उसमें हम 4 plus कर देंगे तो हमारे हो गए 124 minutes इसी तरह से बागी के questions को convert करना है इसके बाद हम next question में बच्चो find करेंगे हमें addition है, कुछ subtraction है, कुछ multiplication है कुछ division है तो पहला part हम करके देखते हैं यहाँ पर हमें कुछ rupees दियो हैं जिनको हमें add करना है तो सबसे पहले हम पैसे में पैसा add करेंगे तो पैसा कितना होगा? 50 उसके बाद rupees में तो 2 plus 1, 3 और 1 plus 3, 4 और 2 तो हमारा answer हो गया 243 rupees and 50 पैसा इसी तरह से बाकी के parts को भी हम solve करेंगे आशा है आपको समझ में आ गया होगा बच्चों थेंक यू